नमस्कार साथियों, Nirmana Classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। आज नए प्रश्न के साथ एक छोटा सा प्रश्न है। अक्सर हमारे बीच ऐसा कुछ ऐसा हो जाता है तो उसमें भी विधिक जानकारी चाहिए और प्रश्न भी आता है। प्रश्न है, ए स्वेच्छया बी के चेहरे पर एक जोर का घूंसा मारता है। ए ने बी के चेहरे पर एक जोर का घूंसा मारा जिससे बी के दो दांत टूट जाते हैं। ठीक है, बचपन में भी लड़ाई झगड़ा हो जाता है, युवा जीवन में भी ऐसा कभी-कभी हो जाता है। दो दांत टूट गए एक जोर का घूंसा मारने से। ए ने क्या कोई अपराध किया है? ए ने क्या कोई अपराध किया है? तो उसका उत्तर क्या है? <clears throat> उत्तर है, ए ने स्वेच्छया घोर उपहति का अपराध किया है। यानी कि सामान्य तौर पर अगर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो आपका सामान्य उत्तर भी होगा। क्यों होगा वो कारण मैं बताऊंगा। कुछ विशेष परिस्थितियां बताई जाती हैं, लड़ाई झगड़ा या इस टाइप से कुछ अपवादित स्थितियों के आधार पर अगर कोई माहौल बनाया जाता है तो वो दृष्टांत आपका अलग होगा, वहाँ पर स्थितियां भिन्न हो सकती हैं। यहाँ प्रश्न क्या है, ए ने स्वेच्छया मतलब जो भी सर्कमस्टांसेज हैं वो स्वेच्छया हैं, वॉलंटरली हैं, इनमें कोई if but नहीं है। बी के चेहरे पर घूसा मारा है, बी के दो दांत टूट गए हैं, तो ए ने स्वेच्छया घोर उपहति का अपराध किया है। क्यों ऐसा किया, क्यों ऐसा हुआ? धारा 320 जब हम पढ़ते हैं तो इसमें घोर उपहति, कोई भी हर्ट, कोई भी उपहति घोर कब होगी, उसकी तमाम सर्कमस्टांसेस दी हुई हैं, तमाम कंडीशंस दी हुई हैं। खंड <coughs> खंड 7 में स्पष्ट किया गया है कि यदि किसी के कृत्य से, किसी के हर्ट से, उपहत से किसी की हड्डी या दांत टूट जाते हैं तो वह घोर उपहत की कैटेगरी में आता है। तो खंड 7 में के अनुसार दो दांत टूटे हैं इसलिए ये घोर उपहति होगा, लेकिन अभी ये दंडनीय नहीं है। ये अपराध कब बनेगा? यानी कि धारा 320 में घोर उपहति को परिभाषित किया गया है के बारे में बताया गया है, न कि न कि यहां पर अपराध बताया गया है। फिर 322 में बताया गया कि स्वेच्छया घोर उपहति क्या होता है। तो यदि स्वैच्छिक कार्य से आपने किसी को घोर उपहति पहुंचाई है तो 322 में परिभाषित है, और 325 में जब दंड की बात आती है तो दंड स्वेच्छया घोर उपहति के लिए दिया जाता है, सामान्य किसी अन्य घोर उपहति के लिए नहीं दिया जाता है। यानी कहने का मतलब है कोई भी उपहति घोर है या नहीं, धारा 320 से पता चलेगा। वो स्वेच्छया है धारा 322 से पता चलेगा। फिर अगर वो स्वेच्छया है तो 325 के अंतर्गत उसे दंडित किया जाएगा। सात वर्ष का दंड और जुर्माना होगा, सात वर्ष का दंड और जुर्माना होगा। तो इस बात को ध्यान में रखना है, एक सीक्वेंस में आपको लिखना है और जानना है कि घोर उपहति होना, परिभाषित होना अलग बात है। कई बार प्रश्न भी प्रीलिम्स में भी आते हैं और चुनाव गलत हो जाता है। घोर उपहति परिभाषित है 320 में, अपराध के रूप में स्वेच्छया घोर उपहति को बताया गया है और उसके लिए 322 में और उसके लिए 325 में दंड दिया गया है। यानी यहाँ स्पष्ट तौर पर लिखा है कि ये स्वेच्छया बी के चेहरे पर मुक्का मार रहा है, घूंसा मार रहा है, जिससे दो दांत टूट जा रहे हैं और 320 के परिभाषा के खंड सात के अनुसार दांत का टूट जाना घोर उपहति होता है और वो स्वेच्छया मार रहा है, इसलिए 322 के अंतर्गत वह अपराध हो गया और 325 में उसे दंड दिया जाएगा स्वेच्छया घोर उपहति का, जो सात वर्ष और जुर्माने का होगा। तो इस बात को हमें समझना है कि हम क्या लिख रहे हैं, क्या नहीं लिख रहे हैं, अदरवाइज गलत हो जाएगा। तो आपको सीक्वेंस में लिखना है, जानना है। ए ने स्वेच्छया, स्वेच्छया को परिभाषित किया गया 22 में और दंडित किया गया 325 में। तो ये आपका आज का दृष्टांत था। कुछ छोटे दृष्टांत भी आते हैं, लेकिन प्रश्न तो समान नंबर के होते हैं, इसलिए इस पर ध्यान रखे रहिएगा। अगले दृष्टांत तक जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।